Welcome back to another video. Chalk और दामन पे बहुत ही खूबसूरत सा डिज़ाइन बनाना सिखाऊंगी। इस डिज़ाइन के बाद आपके सूट की लुक चेंज हो जाएगी। वीडियो को आपने लाइक एंड शेयर करना है। चैनल पे नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। shirt की कटिंग करके मैंने बाकी सारी shirt स्टिच कर दी है। साइड से इसकी कमर की सिलाई भी मैंने लगा ली है। ये जो कमर की सिलाई लगाई हुई है यहाँ पे ऐसे आपने तिरछा कट लगाना है जैसे मैं लगा रही हूँ। सिर्फ आपने फैब्रिक को कट करना है, सिलाई को आपने टच नहीं करना। आप इस फैब्रिक को सीधी साइड पे फोल्ड करके आपने प्रेस करना है। मैंने हिप से लेके नीचे दामन तक एक एक इंच एक्स्ट्रा फैब्रिक लिया हुआ है। तो इस तरह से ये जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है इसको नीचे दामन तक फोल्ड करके मैंने सीधी साइड पे प्रेस कर लेना है। चौक्स का जितना भी एक्स्ट्रा फैब्रिक था वो सारा मैंने सीधी साइड पे ऐसे फोल्ड करके प्रेस कर लिया है। यहाँ से आप देख सकते हैं ये कॉर्नर इस तरह से आया है। अब चौक पे लगाने के लिए हमने पट्टी बनानी है, तो उसके लिए मैंने अलग से एक इंच चौड़ाई में स्टिक पेपर लेके फैब्रिक के ऊपर पेस्ट कर लिया है। चौड़ाई आपने एक इंच लेनी है और लंबाई आपने, अगर आपके चौक बीस इंच हैं तो बीस में आपने दस इंच एक्स्ट्रा ऐड करना है, तीस इंच लेना है लंबाई में, तब जाके ये पट्टी आपके दामन पे पूरी आएगी। ऐसे मैंने हाफ इंच तक एक्स्ट्रा फैब्रिक लेके उसको नीचे वाली साइड पे रखा है और किनारे पे आपने सिलाई इतनी ही बारीक लगानी है जितनी बारीक आपको पाइपिंग चाहिए। ऐसे बारीक सिलाई मैंने लगा ली है। अब एक्स्ट्रा फैब्रिक को उल्टी साइड पे फोल्ड करके पाइपिंग के किनारे पे सिलाई लगानी है। ऐसे ही मैं पट्टी की दूसरी साइड पे भी पाइपिंग लगा लूँगी। पट्टी की दोनों साइड पे पाइपिंग लगाने के बाद मैंने इसको प्रेस कर लिया है। अब उल्टी साइड पे मैं गम लगाऊंगी। ऐसे गम लगाने के बाद आपने पट्टी को एक किनारे से ऐसे ट्रायंगल शेप में फोल्ड करना है जैसे मैं कर रही हूँ। ऐसे फोल्ड करने के बाद सेम जिस मेथड के साथ मैं पट्टी को फोल्ड कर रही हूँ ऐसे आपने सारी पट्टी को फोल्ड करते जाना है। इसी तरह सारी पट्टी हम फोल्ड करते जाएंगे। ये कॉर्नर हम खोलेंगे क्योंकि ये एक्स्ट्रा सिलाई में चला जाएगा। बाकी की हमने पट्टी सेम ऐसे ही फोल्ड करके बना लेनी है। फ्रंट साइड के लिए मैंने ये दो पट्टियां बना ली हैं, आप चाहें तो बैक साइड के लिए भी बना सकते हैं। कॉर्नर मैंने ऐसे फोल्ड किए हैं, सेम ऐसे आपने फोल्ड कर लेने हैं गम की मदद से ताकि लगाने में आसानी हो।
इन पट्टियों को अब हमने shirt पे अटैच करना है। तो पहले ही हम साइड से जो chalk का एक्स्ट्रा फैब्रिक था उसको फोल्ड करके प्रेस कर चुके हैं। तो ऐसे डेढ़ इंच तक आपने पट्टी को ऊपर की साइड बढ़ा के रखना है chalk से और किनारे पे सिलाई लगानी है। अब सेंटर में तिरछी पाइपिंग आ रही है, पाइपिंग के सेंटर में जो सिंपल फैब्रिक है यहाँ पे हम बारीक ट्रायंगल लगाएंगे। एक इंच चौड़ाई और एक इंच लंबाई में मैंने ऐसे फैब्रिक कट किया है ब्लैक कलर का कंट्रास्ट में और इसको ट्रायंगल शेप में फोल्ड करके पहले से मैंने triangles बना लिए हैं, प्रेस कर लिए हैं। आपने भी जितने चाहिए होंगे उस हिसाब से बना के प्रेस कर लेने हैं और ऐसे सेंटर में रख के स्टिच करने हैं। ज़्यादा बड़े ट्रायंगल आपने नहीं लगाने, छोटे छोटे से triangles लगाने हैं, वो दिखने में बहुत खूबसूरत लुक देंगे। नीचे shirt का जो फैब्रिक है वो पहले से हमने chalk से फोल्ड करके प्रेस किया हुआ है। अब पट्टी लगाने में आसान है। ये वाला मेथड आप फॉलो करके पट्टी लगाइएगा, बहुत सफाई के साथ आएगी। ऐसे मैं सेंटर में ट्रायंगल रखती जाऊंगी और chalk पे ये पट्टी अटैच कर दूंगी। दामन तक हमने पट्टी को अटैच कर लिया है। अब मशीन को हमने ऐसे वापस मोड़ना है और पट्टी के दूसरे किनारे पे सिलाई लगा लेनी है। एक साइड पे मैंने पट्टी लगा ली है। अब इसी मेथड को फॉलो करके मैं दूसरी साइड पे भी पट्टी लगा लूँगी। फ्रंट साइड के दोनों chalk पे मैंने ये डिज़ाइन बना लिया है। आप अगर बैक साइड पे भी बनाना चाहते हैं तो आपकी अपनी चॉइस है, बना सकते हैं। बैक साइड में मैं सिंपल पलटा लगाऊंगी। फ्रंट साइड के दामन पे अब हमने डिज़ाइन बनाना है तो उसके लिए मैंने स्टिक पेपर लिया है, सेम जितनी मेरी दामन की चौड़ाई है उस हिसाब से, और लंबाई स्टिक पेपर की मैंने तकरीबन ढाई इंच तक ली है। ऐसे हमने एक ट्रायंगल पहले कट कर लिया है, उसको फोल्ड करके रखना है पहले सेंटर में। अब ऐसे हमने इसको खुला करके सारे स्टिक पेपर पे इस तरह से triangles ड्रॉ कर लेने हैं। ऐसे ये सारे triangles मैंने ड्रॉ कर लिए हैं। अब ये जो निशान लगाए हैं इनको फॉलो करते हुए एक्स्ट्रा स्टिक पेपर को करना है कट। कट करने के बाद इसको मैं दामन पे पेस्ट करूँगी। स्टिक पेपर को मैंने दामन पे पेस्ट कर लिया है। अब ढाई इंच चौड़ा मैंने एक्स्ट्रा फैब्रिक लिया है जो नीचे वाली साइड पे रखना है। अब ये वाला कॉर्नर आप देख सकते हैं ट्रायंगल शेप में है। मैंने ऐसे सिलाई नहीं लगानी, सीधी सिलाई लगाऊंगी मैं यहाँ से ताकि पट्टी की खूबसूरती कायम रहे। अब ऐसे स्टिक पेपर के किनारे किनारे पे सिलाई लगा लेनी है।
तो सेम इस साइड से भी हमने तिरछी सिलाई नहीं लगानी, ये सीधी सिलाई लगानी है पट्टी से। सेंटर से एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट करना है। फैब्रिक को कट करने के बाद कॉर्नर पे हमने छोटे छोटे कट लगाने हैं। ये वाले कट आपने सिर्फ फैब्रिक को लगाने हैं, सिलाई को आपने टच नहीं करना। एक्स्ट्रा फैब्रिक को उल्टी साइड पे फोल्ड करना है। ये वाले जो कॉर्नर है आप किसी भी नुकदार चीज़ के साथ इनको सेट कर सकते हैं। ऐसे सारे कॉर्नर सेट करने के बाद मैंने इसको प्रेस कर लेना है। दामन के एक्स्ट्रा फैब्रिक को उल्टी साइड पे फोल्ड करके प्रेस कर लिया है। अब सेंटर में मैंने ट्रायंगल लगाने हैं, तो उसके लिए मैंने दो इंच चौड़ाई और दो इंच लंबाई में फैब्रिक लेके ऐसे ट्रायंगल प्रेस कर लिए हैं। डबल ट्रायंगल लगाऊंगी, सेम एक ट्राउज़र के साथ का और एक ब्लैक कलर का। तो ऐसे यहाँ से हमने एक्स्ट्रा फैब्रिक को फोल्ड करना है। ये वाली सिलाई हम बिल्कुल किनारे पे लगाएंगे और ये ट्राइंगल के सेंटर में हमने ये वाला डिज़ाइन बनाना है। ट्राइंगल से डबल ट्राइंगल लगाएंगे हम। ऐसे सारे ट्राइंगल सेंटर में रख के हमने स्टिच कर देने हैं। दामन पे ऐसे ट्राइंगल स्टिच करने के बाद एक्स्ट्रा फैब्रिक को ऐसे फोल्ड करके तुरपाई कर लेनी है। बैक साइड के चौक पे मैं सिंपल पलटा लगाऊंगी। तो ऐसे ये कमर की सिलाई का जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है ये हमने पलटे के साथ स्टिच करना है ताकि यहाँ से सिलाई सेफ हो जाए। आप बैक साइड पे भी डिज़ाइन बना सकते हैं या फिर पाइपिंग, पलटे की जगह पे पाइपिंग भी लगा सकते हैं। दामन के किनारे तक पलटा लगा के हमने ऐसे फैब्रिक को बाहर निकालना है और पलटे को ऐसे फोल्ड करना है जैसे मैं कर रही हूँ। अगर आप पाइपिंग लगा रहे हैं तब भी आपने कॉर्नर ऐसे फोल्ड करना है, अगर आप पलटा लगा रहे हैं तब भी। आप अगर पाइपिंग लगाते हैं नॉर्मल किसी सूट पे तब भी इस तरह से कॉर्नर फोल्ड करें, बहुत ही सफाई के साथ कॉर्नर आएगा। ऐसे सारा मैं पलटा लगा के मशीन के साथ सिलाई लगा लूँगी, आप तुरपाई भी कर सकते हैं। बैक साइड पे पलटा अटैच करने के बाद shirt को मैंने प्रेस कर लिया है। सिर्फ फ्रंट साइड के चौक पे मैंने ये डिज़ाइन बनाया है। अगर आप बैक साइड पे भी ये डिज़ाइन बनाना चाहते हैं तो इसी मेथड के साथ बना सकते हैं।
दामन के डिज़ाइन भी बहुत खूबसूरत लुक दे रहा है। ये मैं आपको क्लियर दिखाती हूँ, यहाँ पे देखें कैमरे में फिर भी इसका कलर थोड़ा सा डार्क आ रहा है, रियलिटी में ये बहुत ही खूबसूरत लुक दे रहा है। ये वाला डिज़ाइन आपके सूट को बिल्कुल ही चेंज कर देगा। ये डिज़ाइन आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है, बिल्कुल यूनिक सा न्यू डिज़ाइन है। गर्मियों के ड्रेस पे ये डिज़ाइन ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ईद आ रही है, ईद के लिए भी आप ये डिज़ाइन बना सकते हैं। तो वीडियो को आपने लाइक एंड शेयर करना है। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और comment box में आपने मुझे ज़रूर बताना है कि ये डिज़ाइन आपको कैसा लगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।